PrakashDhokane जी और ManojBobade जी, इन दोनों का सवाल है, अगर लड़की धार्मिक नहीं है और सास ससुर धार्मिक है तो कैसे उसने बर्ताव करना चाहिए और क्या उसमें एडजस्टमेंट हो सकती है? और कोई नास्तिक अगर लड़की लड़की है, लड़की या लड़का है, तो उसने कोई आस्तिक व्यक्ति के साथ में शादी करने से क्या होगा? ये दोनों सवाल बहुत डिफिकल्ट है। इन सवालों का एक जवाब नहीं हो सकता है। ये मेरे लिए प्रैक्टिकल सवाल है। मेरे संगठन में काफ़ी लड़कियां आती है और उनके सामने ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है कि धार्मिक व्यक्ति के साथ में अगर शादी करनी है तो धर्म और अंधविश्वास को अलग अलग करना हमारे समाज में बड़ा मुश्किल होता है। हर अंधविश्वास को धार्मिक कहा जाता है, तो फिर उसके साथ में जो नए घर में जाएगी उसके साथ में एडजस्ट होना बड़ा डिफिकल्ट होता है। ये तो हर लड़की का सवाल होता है। लड़के के लिए आसान होता है। लड़के के लिए इसलिए आसान होता है कि पैट्रियार्कल सोसाइटी में उस पर दबाव थोड़े कम होते हैं, थोड़े उसके अधिकार ज़्यादा होते हैं। वो अगर कहेगा मैं नहीं करूंगा, तुमको जो करना है करो, चल भाई तेरा विश्वास है, तुझे करना है, अंधविश्वासी रहना है, रहे, ऐसा वो पत्नी को बोल सकता है, घर के माँ बाप को भी बोल सकता है कि मैं नहीं करूंगा, तुमको जो करना है करो। बहू के लिए बहुत बड़ा मुश्किल होता है। अब इस वक्त बहू ने क्या करना चाहिए? मुझे जो मान्य नहीं वो चीजें मैंने करनी चाहिए या फिर घर को तोड़ देना चाहिए। ये दोनों का एक मध्य कॉम्बिनेशन निकाला जा सकता है, जिसको हम सुवर्ण मध्य कहते हैं। ये गोल्डन मीन निकाला जा सकता है। मुझे जो पसंद नहीं मैं नहीं करूंगी, लेकिन मैं आपके भावनाओं की कदर करूंगी। मैंने ऐसे बहुएं देखी है जो अपने सास की पूरी पूजा की तैयारी कर देती है। वो पूजा करती है रोज, उसकी पूरी तैयारी कर देती है, फूल से लेकर हर चीज वहां उसको मदद करेगी, खुद पूजा नहीं करेगी क्योंकि मुझे मान्य नहीं है, लेकिन आपके विचारों का, आपकी श्रद्धा का मैं आदर करती हूं। फिर सास पूरी पूजा वगैरह करेगी, सास जो भी शर्तें उसके ऊपर लगाएगी, आज उपवास करना है तुझे, अब वो बहू कहती है उपवास ही करना है यानी ढोंगी होता है, उपवास में तो अलग अलग पदार्थ होते हैं, वो खाने हैं। वो कहती है ठीक है आज खाना नहीं पकेगा, सबके लिए उपवास के पदार्थ हो गए। फर्क इतना ही है, उपवास में थोड़ा सा खाती है, ये बहू ठीक ढंग से खा लेती है, उसके बारे में वो झगड़ते बैठते नहीं, उससे कुछ बिगड़ने वाला नहीं। तो जहां मेरे तत्व का मुद्दा है, एथिक्स का मुद्दा है, जो मैं नहीं करना चाहती वो नहीं करना चाहिए, और जहां एडजस्टेबल होने से कुछ बिगड़ने वाला नहीं है वहां एडजस्ट होना चाहिए। अब मेरे बारे में भी ऐसा है, मेरी मां को हर तीर्थस्थल जाना होता है, मैं भी कई तीर्थस्थल जाता हूं, मैं ले जाता हूं उसको, वो पूजा अर्चा करती है, केवल पूजा अर्चा नहीं करती तो ज्यादा पैसा देकर भी करती है। मैं कहता हूं ये पैसा थोड़ा मेरे संगठन को दो, काम में आएगा, गरीबों में बांट दो, काम में आएगा। ये यहाँ पूजा बड़े पैमाने पे करने से भगवान ज्यादा प्रसन्न होगा, भगवान को भी बिकत लेने की बात है इसमें। ये बोलने के बाद भी वो ज्यादा पैसा देकर वहां पूजा करवाती है, मैं करने देता हूं, वहां फिर ऑब्जेक्शन नहीं लेता हूं। कई बार मेरे को जेब में से पैसा देना पड़ता है, मैं उसकी श्रद्धा का आदर करता हूं, समझाने की डेफिनेटली कोशिश करता हूं। तो ये हर व्यक्ति के जीवन में ये सवाल आता है। स्त्रियों के लिए, बहुओं के लिए ज्यादा डिफिकल्ट होता है, पुरुषों के लिए थोड़ा आसान होता है, लेकिन हर व्यक्ति के जीवन में यह सवाल आता है। केवल इसी क्षेत्र में नहीं आता, हर क्षेत्र में आता है। भाई मेरे एथिक्स है कि मैं भ्रष्टाचार नहीं करूंगा, वहां भी ये सवाल आएंगे। जो भी अपने जीवन में एथिक्स के साथ जीना चाहते हैं उनके हर के जीवन में ये सवाल आते हैं कि भाई मैं बहू बनने के बाद में क्या स्वीकारूं क्या नहीं स्वीकारूं। उसमें मैं हमेशा कहता हूं कि एक गोल्डन मीन पॉसिबल है। मैं अभी एक इसी सवाल के जवाब के लिए मैं एक थोड़ा सा अलग से आपको एक मेरा अनुभव कहूंगा। नागपुर का मेरा जो घर था वो मेरा सेंट्रल इंडिया का ऑफिस था, पूरे इंडिया का ऑफिस था। अखिल भारतीय andhashraddha nirmulan समिति का ऑफिस और मेरा घर एक ही था। अब मेरे घर में तो कुछ होता नहीं है। मेरी माँ मुझसे पूछे एक दिन, मैंने पूछा कि तू आती क्यों नहीं है घर में? वो कहा, कहे कि मैं तो भगवान की पूजा किए बिन तो एक दिन भी रह नहीं सकती हूँ, और तुझे तो पता है कि भगवान की पूजा करने के बाद ही मैं खाना खाती हूँ, तेरे घर में तो भगवान नहीं होते हैं, तो फिर कैसा? और फिर मैंने बोला तू अपने भगवान लेके आ, भगवान साथ में लेके ला, आते लाते जा, उनकी रोज पूजा होनी चाहिए, मेरे घर में कोई करेगा नहीं इसलिए लेके जाते जा। भगवान तेरे और मेरे बीच में नहीं आने चाहिए।
उस पर उसने कहा, तेरे घर में अगर मैं पूजा करूंगी तो तेरे घर में तो कोई भी कार्यकर्ता कहीं भी आता है, अंदर तक आता है, वो भगवान को देखेगा, कल पेपर में लिखेगा, तेरी बहुत बदनामी हो जाएगी। मैंने कहा मेरी जो भी बदनामी होगी वो हैंडल करने के लिए मैं समर्थ हूं, तेरे और मेरे रिश्ते में भगवान नहीं आने चाहिए। तू भगवान की पूजा करना चाहती है, तुझे स्वतंत्रता है, भगवान को लेकर आ, आराम से पूजा कर, जो भी मेरी बदनामी होगी, जो भी होगा मैं अपने ढंग से हैंडल करूंगा, उसकी तू चिंता मत कर। तो ये भूमिका हम हर क्षेत्र में, चाहे बहू हो वो भी ले सकती है। अब रहा नास्तिक लोगों ने आस्तिक लोगों के साथ में शादी करनी चाहिए कि नहीं? भाई आस्तिक भी है वो भी इंसान है, नास्तिक है वो भी इंसान है। अच्छे इंसान से शादी करनी चाहिए और एक दूसरे को खुली छूट होनी चाहिए कुछ चीजों के बारे में। चर्चा होगी कुछ चीजों के बारे में, लेकिन खुली छूट होनी चाहिए। दबाव डालकर आप अपने जीवन साथी को नहीं बदल सकते। समझा सकते हो, उसके साथ में चर्चा कर सकते हो, डिस्कशन कर सकते हो, लेकिन ये डिस्कशन के बाद भी अगर वो अपने चीज पर अड़ा हुआ है, करना चाहता है, तो वो करने की उसको छूट होनी चाहिए। This way और that way. कोई अगर धार्मिक ढंग से जीना चाहता है तो उसको जीने का अधिकार होना चाहिए। कोई अगर धर्म के अलावा जीना चाहता है, अलग ढंग से जीना चाहता है, उसको उस ढंग से जीने का अधिकार होना चाहिए। तो इसके आड़े में बहुत सी चीजें आएगी, ऐसा नहीं होगा। लोग अपने विचारों के बारे में बहुत कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, दूसरों को समझाने की कोशिश नहीं करते हैं, दबाव उन पर आता है, उस दबाव को सकम होते हैं, इसलिए तकलीफें बढ़ती हैं। अगर हम अपने विचारों में बहुत क्लियर हैं, दूसरे व्यक्तियों का व्यक्ति कर कर, इंसान कर कर आदर करते हैं, अपने विचार दूसरों पर थोपने नहीं चाहिए, ये दिल से स्वीकारते हैं, तो ये चीजें बहुत आसान बन जाती है, हैंडल करना संभव होता है। अब किसी ने कहा कोई धार्मिक व्यक्ति और नरबलि देना चाहिए, तो तब तो खिलाफ ही होना चाहिए। जैसा मेरे माँ अगर कभी छुआछूत की बात करेगी तो मैं बिल्कुल नहीं स्वीकारूंगा, उसके खिलाफ ही बात करूंगा, तब मैं एडजस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। तो कोई अगर नरबलि देना चाहती है, किसी बाबा के शोषण को ही बलि चढ़ाना चाहती है अपने आप को या फिर अपने घर के लोगों को, तो तब तो आपको विरोध करना ही पड़ेगा और तब स्टॉन्चली विरोध करना पड़ेगा, लेकिन वो इंसानियत भरा विरोध होगा, वो आपके तत्व का केवल विरोध नहीं होगा, इंसान के साथ में इंसानियत भरा विरोध होगा और वो उस समय में हमने करना चाहिए।
तो इसलिए इसका, जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि इन सवालों का केवल एक जवाब नहीं हो सकता है, उसमें तर्क होता है, ऐसा होगा तो ऐसा करना पड़ेगा, ऐसा होगा तो ऐसा करना पड़ेगा। सिचुएशन के अनुसार आपको ये चीज़ें हैंडल करनी पड़ती है, लेकिन इस ढंग से हैंडल करना संभव है। अपने मानवता, मानवीयता कायम रखकर यह हैंडल करना संभव है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।